बिना लहसुन और बिना प्याज की आज हम बनाएँगे मटर पनीर की रेसिपी। बहुत सारे लोग अपने भोजन में लहसुन और प्याज को अवॉइड करते हैं। व्रत से पूर्व या व्रत के पारण में भी लहसुन प्याज को अगर आप अवॉइड करते हैं तो ये रेसिपी आपके लिए है, ज़रूर ट्राई करिएगा। एक कटोरी हरा मटर को मैंने थोड़े देर के लिए उबाल लिया है ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। अब हम कढ़ाई में तेल डाल के पनीर को थोड़ा देर के लिए भून लेते हैं और इसे पानी में सोक करने से ये सॉफ्ट भी हो जाएगा। अब हम सेम कढ़ाई में अदरक, हरी मिर्च और काजू को रोस्ट कर लेते हैं। अब इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर डाल लीजिए और इलायची कूट के डाल लीजिए। दो इलायची कूट के मैंने इसमें डाल लिया है। इसको मिक्स कर लेना है। थोड़ी देर के लिए ढक के टमाटर सॉफ्ट होने के बाद हम इसका पेस्ट बना के तैयार करके रख लेंगे। अब कढ़ाई में तेल डालिए, जीरा, तेज पत्ता और ये है दालचीनी, हल्दी, सब्जी मसाला और ये कश्मीरी लाल मिर्च है। अगर आपको और तीखा पसंद है तो यहाँ पे आप लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। इसी समय हम इसको डाल देंगे ये काजू का पेस्ट और इसे भी भून लेंगे। इस समय आपको फ्लेम को रखना है लो टू मीडियम ताकि हमारे मसाले जल नहीं जाए। जब तक ये मसाले भून रहे हैं, हम ग्राइंडर जार में थोड़ा और पानी डाल लेंगे ताकि सारे मसाले का इस्तेमाल भी हो जाए और इन मसालों को हमें जलाना नहीं है, इस बात का ध्यान रखना है। अभी आप इसमें थोड़ा नमक डाल दीजिए ताकि ये मसाले जल्दी पक जाए और कवर करके रख दीजिए जब तक ये मसाले आधी क्वांटिटी में ना हो जाए और इससे तेल सेपरेट ना हो जाए तब तक हमें इसे पकाना है। आप देख सकते हैं तेल अच्छे से सेपरेट हो चुका है मसालों से और इस तरीके की ग्रेवी आप किसी भी सब्ज़ी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, आलू गोभी या फिर किसी भी तरीके की सब्ज़ी अगर आपको बनानी है तो आप इस ग्रेवी को बना सकते हैं। इसी समय हमको ये मटर डाल देना है और इन्हें भी मिक्स कर लेना है। अब आपको जितनी ग्रेवी पतली रखनी है उस हिसाब से इसमें पानी डाल दीजिए और इन सभी को मिक्स कर लीजिए और थोड़ी देर के लिए हम इसे भी ढक के पका लेते हैं ताकि सारे मसाले एक बार अच्छे से पक जाए और मटर के साथ मिक्स हो जाए।
अब इस स्टेज पे हम पनीर डाल देंगे इसमें और इसे मिक्स कर लेंगे। लगभग आपकी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। आप चाहें तो थोड़े देर ढक के और पका सकते हैं और इन सभी को मिक्स कर लीजिए आपस में। उसके बाद एक चम्मच गरम मसाला और धनिया पत्ती डाल दीजिए। आपकी सब्ज़ी बनके तैयार है। दो से तीन मिनट के लिए आप इसे और पका लीजिए ताकि गरम मसाला सब्ज़ी में अच्छे से घुल जाए। तो तैयार है बिना लहसुन और बिना प्याज की बहुत ही स्वादिष्ट ये सब्ज़ी बनके। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन दबा दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।